Hello everyone, welcome to StudyIQ, welcome to the series of gc leong. आज जो चैप्टर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो होगा वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन, जिसको हम बोलते हैं China type of climate as well. तो पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली इसका मीनिंग क्या है वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन का। वैसे तो आप लोगों को आइडिया होगा ही, और आइडिया होने का सिंपल कारण ये है कि जब हम वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन की बात करते हैं तो उससे पहले भी हमने एक डिस्कशन किया था जिसमें हमने देखा था वार्म टेम्परेट वेस्टर्न मार्जिन को। तो अगर हमने देखा था तो डेफिनेटली यू आर अवेयर कि एग्जैक्टली ये वार्म टेम्परेट है क्या और किस तरीके से बेसिकली काम करता है। देखो वार्म टेम्परेट, टेम्परेट है मतलब ऑब्वियसली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से तो वो आउटसाइड में ही होगा, मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से पॉलवर्ड साइड पे होगा। सिमिलरली सदर्न हेमिस्फीयर में वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से आपका सदर्न पोल की तरफ होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से, सॉरी। अब राइट देर आता है वार्म टेम्परेट, तो वार्म वर्ड यूज करने का मतलब ये है कि यहाँ पे ट्रॉपिकल एरियाज के अंदर जो आपका, अ, चेंज है टेम्परेचर का वो तो बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। ऑल्दो लैटिट्यूड हम टेम्परेट में चले गए लेकिन फिर भी टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा है। अब जैसा कि हमने वार्म टेम्परेट वेस्टर्न मार्जिन की बात की थी, जिसको मैंने मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट भी बोला था, उसका कारण सिंपल था क्योंकि वो उसी ज्योग्राफी के अंदर लाई करता है। But right on the opposite side जो हमारे पास आता है वो आता है वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन। पहले तो एक ब्रॉड डिफरेंस मैं दोनों के बीच में बता देता हूं आपको कि वार्म टेम्परेट वेस्टर्न में और वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन के बीच में डिफरेंस क्या है। दोनों में डिफरेंस एक सिंपल सा है। वार्म टेम्परेट जो आपका वेस्टर्न मार्जिन था उसमें रेनफॉल कंपैरेटिवली कम होती है, but warm temperate eastern margin के अंदर रेनफॉल काफी हैवी होता है और हैवी रेनफॉल के चलते ऑटोमेटिक सी बात है वहां पे रहने वाले लोगों की लाइफ, वहां की टेम्परेचर रेंज, वहां के लोगों की इकोनॉमिकल एक्टिविटीज, वो सब ऑल टुगेदर डिफरेंट होंगी फ्रॉम दी वेस्टर्न मार्जिन। तो आज जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली यहाँ पे किस टाइप का एरिया देखने को मिल जाता है। एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपका जो वार्म टेम्परेट का ईस्टर्न मार्जिन है, यहाँ पे आपका स्पेसिफिक जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो आप देख सकते हो। वो डिस्ट्रीब्यूशन या तो चाइना में होगा, इसलिए हमने वर्ड यूज किया चाइना टाइप। अब देखो आप सोच रहे होंगे कि सर चाइना टाइप है तो मतलब क्या ये क्लाइमेट सिर्फ चाइना में ही मिलेगा? द आंसर इज नो, ये क्लाइमेट सिर्फ चाइना में नहीं मिलेगा, ये क्लाइमेट कुछ और प्लेसेस पे भी मिलेगा। कहां कहां पे मिल सकता है? Right in the same latitude China के बाद में आता है हमारे पास गल्फ ऑफ मेक्सिको। आपको पता होगा gulf of Mexico sulphur production के लिए काफी पॉपुलर है, वहां पे भी आपका गल्फ टाइप क्लाइमेट इसको बोल देंगे, तो यहाँ पे गल्फ टाइप क्लाइमेट देखने को मिलेगा।
अब आप लोगों को ये तो पता ही है कि सदर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर लैटिट्यूड वाइज बराबर हिस्सों में बटे हुए हैं और इसी के चलते दोनों के पास में क्लाइमेट ऑलमोस्ट सेम होता है। एक ही डिफरेंस नजर आता है, वो होता है आपका किसका, बेसिकली कॉन्टिनेंटलिटी का और आपके मैरीटाइम क्लाइमेट का। दैट्स वाई आपका सेम लैटिट्यूड पे अगर मैं सदर्न हेमिस्फीयर में जाता हूं तो मेरे पास तीन टाइप के पार्ट आते हैं। दैट इज, एक पार्ट ऐसा होगा जहां पे हम ये देखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया का बेसिकली जो वेस्टर्न पार्ट है वहां पे भी सेम टाइप का क्लाइमेट होगा। ऐसे ही आपके साउथ अफ्रीका का जो वेस्टर्न पार्ट है वहां पे भी सेम टाइप का क्लाइमेट होगा, जिसको हम बोलते हैं आपका कौन सा टाइप का क्लाइमेट, नटल टाइप का क्लाइमेट। तो ये नटल टाइप का क्लाइमेट भी देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस जो है वो नजर आता है। वो इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है, यहाँ देखो चाइना टाइप का जो क्लाइमेट आप देख रहे हो, इस चाइना टाइप क्लाइमेट के अंदर बेसिकली रेनफॉल ज्यादा होता है in comparison to the Mediterranean type of climate. ये जो एरिया है यहाँ पे रेनफॉल था लेस और यहाँ पे रेनफॉल होता है हाई। अब आप पूछेंगे सर इसका कारण क्या है, तो इसका कारण सुनिए। देखो ये जो पार्ट था आपका दैट इज वेस्टर्न पार्ट, ये आपके डिफरेंस जो होता है that is continentality, high pressure और लो प्रेशर का जो डिफरेंस होता है वहां पे वो स्टिक नहीं बैठता। But at this place China type climate के अंदर काफी बड़ा कॉन्टिनेंटल एरिया है और काफी बड़े साइड में वाटर बॉडीज भी हैं, जिसके चलते मोस्टली टाइम पे क्या होता है, ये ऑनशोर विंड के अंडर रहता है। अब जब ये एरिया ऑनशोर विंड में होगा तो obviously these areas will bring a lot of rainfall, ठीक है। ये क्या करेगा, काफी सारी रेनफॉल जो है इस एरिया में लेके आएगा। ऑनशोर विंड का मतलब ही होता है bringing abundant rainfall on this area, right. तो अब अगर रेनफॉल अच्छा होगा तो दोनों में ये समझ आया कि यहाँ पे रेनफॉल कम है, यहाँ पे रेनफॉल ज्यादा है। तो रेनफॉल अगर ज्यादा होगा तो हम ये कह सकते हैं कि पैडी कल्टीवेशन होता होगा। डेफिनेटली यहाँ पे पैडी कल्टीवेशन काफी ज्यादा अच्छा होता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी में मैं आपको बताऊंगा अभी कि यहाँ पे आपका जो राइस का कल्टीवेशन है बहुत ज्यादा होता है। अब देखो अबंडेंट अगर राइस कल्टीवेशन होगा तो आप समझ सकते हो एक स्टेपल फूड है, कंज्यूम करते हैं हम, इसलिए पॉपुलेशन भी इस एरिया के अंदर काफी डेंस है। हालांकि यहाँ पे एम्पल प्रोडक्शन होगा, बट इस केस में एक्सपोर्ट जो है वो ज्यादा देखने को नहीं मिलता क्योंकि पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है कि वो सेल्फ कंजप्शन के अंदर उसको यूज कर लेती है, राइट। इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ के क्लाइमेट के बारे में। देखो क्लाइमेट के जनरली अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक चीज देखने को मिलेगी कि आपकी जो समर टाइम होगा, समर टाइम पे यू नो वेरी वेल कि लैंड मास कैसा होता है। लैंड मास रहेगा आपका लो प्रेशर पे और आपकी जो वाटर बॉडी होती है वो वाटर बॉडी होती है हाई प्रेशर पे। तो ऑब्वियस सी बात है आपका हाई प्रेशर से लो प्रेशर तक विंड जो है वो फ्लो करेंगे। जब हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे विंड सर्कुलेट करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो क्या करते हैं, अगर वो वाटर बॉडी से आ रहे हैं they will bring moisture. That's why आपकी जो समर होती है ये वार्म है, लेकिन साथ साथ में क्या होंगी आपकी मॉइस्ट समर होंगी। कारण सिंपल है क्योंकि वाटर बॉडी से आपकी ऑनशोर विंड आएंगी और वो काफी सारा अबंडेंट वॉल्यूम में हमारे पास मॉइस्चर लेके आती है, दे विल डू रेनफॉल।
अगर मैं वही विंटर की बात करता हूँ तो winter are cool and dry, क्योंकि आपको पता है लैंड मास जो है उस टाइम पे ठंडा होगा और आपकी हाई प्रेशर विंड जो है वो आपके कहाँ पे जनरेट होंगी, लैंड मास पे। तो हाई टू लो अगर दोबारा से मूवमेंट होगा तो ये आपकी ऑफशोर विंड होंगी, they will not bring any kind of rainfall, इसलिए आपका विंटर जो है वो ड्राई इस केस में देखने को मिल जाएगा। अगर मैं एवरेज रेनफॉल की बात करूँ तो चाइना टाइप क्लाइमेट में मुझे 25 टू 60 इंच का 25 टू 60 इंच का रेनफॉल जो है देखने को मिलता है, जो काफ़ी हैवी रेनफॉल होता है। इट्स नॉट लाइक कि बहुत कम और लेस रेनफॉल हम इसको नहीं कह सकते। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि यहाँ पे जो रेनफॉल होता है वो दो ही टाइप से होता है, या तो आपका होगा मोस्ट ऑफ द टाइम होता है आपका कन्वेक्शनल रेनफॉल, मतलब यहाँ पे हीटिंग होगी और हीटिंग होने के बाद में क्या होगा, आपकी जो विंड है लाइट हो जाएँगी, लाइट विंड राइज करती हैं और आपकी रेनफॉल करती है। उसके अपोजिट दूसरी सिचुएशन आती है जिसको बोलते हैं हम ओरोग्राफिक रेनफॉल। ओरोग्राफिक रेनफॉल का मतलब होता है एक ऐसी रेनफॉल जो क्या हो, आपका बीच में कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट होगा, फिजिकल बैरियर होगा, माउंटेन हो सकता है वो, उससे टकराएँगी और विंड आपकी अपलिफ्ट होंगी और आपका ओरोग्राफिक रेनफॉल इस केस में देखने को मिल जाएगा। जैसा मैंने बताया इसको तीन टाइप से हम डिवाइड कर सकते हैं। चाइना टाइप का क्लाइमेट होगा जो आपके चाइना के पार्ट में होगा, पैसिफिक ओशियन के अंदर होगा, और आपका गल्फ टाइप होगा जो गल्फ ऑफ मैक्सिको में मिलेगा, एंड अफ्रीका के पास में हम नेटल टाइप का क्लाइमेट उसको बोल देते हैं। अब यहाँ देखिए, if you will look upon the map तो मुझे क्या पता लगता है, समर टाइम पे चाइना टाइप क्लाइमेट के अंदर फोकस करें तो समर टाइम पे यहाँ पे क्या होगा, आपका लो प्रेशर कंडीशंस जो है एस्टेब्लिश हो जाती हैं। जब आपकी लो प्रेशर कंडीशंस एस्टेब्लिश होती हैं तो वी गेट टू नो कि यहाँ पे लो प्रेशर, इधर हाई प्रेशर, और आपका क्या होगा, बेसिकली मूवमेंट होगा। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ टेम्परेचर रेंज की तो आपको पता ही लग गया कि आपकी काफ़ी अच्छी सनलाइट आ रही है तो टेम्परेचर जो है समर में तो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, लेकिन जब आती है विंटर तो विंटर में काफ़ी कूलनेस देखने को मिलती है और हाई प्रेशर होता है। That's why they have a broad temperature range, काफ़ी ब्रॉड टेम्परेचर रेंज जो है इस एरिया में देखने को मिल जाती है। दूसरी चीज़ सुनिए, समर टाइम पे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है इसलिए वाटर बॉडी के ऊपर भी लो प्रेशर जो है वो क्रिएट होता है। अब यहाँ पे वाटर बॉडी पे जब लो प्रेशर क्रिएट होता है, चाइना और जापान के पास में आपके साइक्लोन्स की डेवलपमेंट शुरू हो जाती है, क्योंकि साइक्लोन को क्या चाहिए, लो प्रेशर कंडीशंस और आपका Coriolis force, high temperature, low pressure, Coriolis force, ये तीनों चीजें ही अवेलेबिलिटी आपके पास में हो जाती है चाइना के सी में, साउथ चाइना सी में, एंड दैट्स वाई आपके यहाँ पे साइक्लोन डेवलप होते हैं। अब एक चीज इंपॉर्टेंट है जो याद रखोगे आप कि यहाँ पे जो साइक्लोन डेवलप होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, टाइफून के नाम से वो साइक्लोन जाने जाते हैं। अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूँ आपके गल्फ टाइप क्लाइमेट की, जो कि गल्फ ऑफ मैक्सिको में देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे भी काफी हैवी रेनफॉल जो है वो देखने को मिल जाती है। दूसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं बता देता हूँ, जैसे कुछ कुछ आपके स्टेट हैं जो काफी पॉपुलर हैं टूरिज्म के लिए, वो आपका जैसे फ्लोरिडा है, फ्लोरिडा के अंदर भी आपका ये सेम टाइप का क्लाइमेट, गल्फ टाइप का क्लाइमेट जो है वो रिसीव होता है, एंड दैट्स वाई एक अच्छी खासी रेनफॉल, एक अच्छा टूरिज्म का डेस्टिनेशन जो है वो फ्लोरिडा के अंदर देखने को मिल जाता है।
The similar aspect is there in Natal type province. तो नटल टाइप प्रोविंस के अंदर मुझे पता लगता है पैम्पेरो जैसे विंड है, कोल्ड विंड चलते हैं और कोल्ड विंड जो है आपका बेसिकली कूलनेस कुछ दे देंगे। अदरवाइज यहाँ पे जो आपका क्लाइमेट होगा उसमें टेम्परेचर रेंज जो है वो बहुत स्मॉल होती है और आपको पता ही लग गया होगा टेम्परेचर रेंज स्मॉल होने का कारण सिर्फ और सिर्फ क्या आपका मैरीटाइम इन्फ्लुएंस, क्योंकि चाइना टाइप में आपका क्या था, लैंडमास काफ़ी बड़ा होता है, लैंडमास ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे इन्फ्लुएंस नज़र आता है आपका किसका, बेसिकली कॉन्टिनेंटलिटी का। दैट्स वाई टेम्परेचर रेंज काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा तो इस केस में मेरे पास डिफरेंस जो नज़र आएगा, that difference will be totally about the uh, maritime influence, and that's why the summer temperature and the winter temperature are going to be nearly same. तो अगर सेम टेम्परेचर होंगे तो उनकी टेम्परेचर रेंज बहुत कम होगी, ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब सवाल आता है कि ठीक है, temperature range is very high that we can say, और I will say कि on an average the coldness is not that much high. The second important thing is we have the heavy rainfall in this region. There is a heavy rainfall, there is a temperature uh, or there is abundant sunlight. So there are two possibilities which promote the vegetative growth of a particular area. Because for photosynthesis to happen, we have the requirement of two uh, basic elements, and that is sunlight, which is abundantly available, no doubt at all, and the second is the water availability, which is also available at this particular place. So when it comes to the natural vegetation, so I can totally say that here we have coniferous type of forest will be found, and there the coniferous forest have very fine timber which is usually used for making furnitures. क्या करते हैं हम इसको, which is utilized for making furniture. वो फर्नीचर बनाने के लिए आपको काम आती है, उसको हम यहाँ पे यूज करते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो इसी क्लाइमेट के अंदर स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं आपके नटल टाइप की, तो मुझे यहाँ पे पता लगता है कि यहाँ पे काफ़ी हैवी रेनफॉल होती है। ठीक है, काफ़ी हैवी जो है नटल टाइप के रेनफॉल होती है, और वो इसलिए भी हो जाती है आपकी रेनफॉल क्योंकि आपका जो रीजन है that region is under maritime influence. दूसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखो रेनफॉल होने के लिए क्या जरूरी होता है, रेनफॉल होने के लिए जरूरी है कि यहाँ पे इवेपोरेशन हो, और क्योंकि यहाँ पे एक करंट आता है जिसको बोलते हैं मोजाम्बिक करंट। ठीक है, यहाँ पे करंट, ओशियन करंट फ्लो करता है which is known as Mozambique current. और मोजाम्बिक करंट जो है इवेपोरेशन को प्रमोट करता है, दैट्स वाई भी इस रीजन के अंदर रेनफॉल जो है वो काफी ज्यादा देखने को मिल जाता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज सुनिए, ये जो एरियाज हैं यहाँ पे क्योंकि अच्छी खासी रेनफॉल है, आपका मॉइस्चर भी अवेलेबल है, आपकी सनलाइट भी अवेलेबल है, तो on average the greenery use to be there all the times. पूरे टाइम यहाँ पे क्या होता है, आपका ग्रीनरी देखने को मिलती है। I can say there is a evergreen type of forest will be found in this area. But unfortunately because this is a fertile area, that's why the people had cut down the forest. लोगों ने फॉरेस्ट को क्या किया, कट डाउन किया है, बट क्या करने के लिए? एग्रीकल्चर एक्टिविटी के लिए। और क्योंकि हैवी रेनफॉल होता है that's why soil erosion is basically a very prominent activity at this place. Soil erosion जो है आपका वो काफी प्रोमिनेंट एक्टिविटी इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर देखने को मिल जाती है। इसके अलावा पाइन टाइप ऑफ फॉरेस्ट भी देखने को मिलते हैं। पाइन टाइप ऑफ फॉरेस्ट मतलब काफी नैरो लीव्स जो हैं वो देखने को मिल जाएँगी, और ये नैरो लीव्स इनको हेल्प करती हैं कि ये आपके स्नोफॉल का टाइम जब होगा तो उस टाइम पे इनको प्रोटेक्ट कर सके। अब देखो एक और चीज़ जो आपका शायद कंफ्यूजन हो सकता है, मैं उसको दूर करना चाहूंगा कि जब चाइना टाइप क्लाइमेट की बात करते हैं तो yes there are winter conditions जहाँ पे स्नोफॉल होता है, बट लेकिन चाइना टाइप के अलावा अगर मैं गल्फ टाइप की बात करूं तो it is nearly devoid of any kind of snowfall. वहां पे बहुत कम स्नोफॉल देखने को मिलेगा। और रीजन सिंपल है कि लैंड मास और आपका जो कॉन्टिनेंटलिटी है मतलब वो इवन लेस है आपके चाइना टाइप से, तो कॉन्टिनेंटल लेस है मतलब एक्सट्रीम टेम्परेचर कम होगा, एक्सट्रीम टेम्परेचर का मतलब वहां पे स्नोफॉल जो है वो रेयर देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट है, ऑस्ट्रेलिया वाले पार्ट में आपको यूकेलिप्टस टाइप के प्लांट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। इनका टिम्बर भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, काफी वैल्यूएबल होता है आपके फर्नीचर मेकिंग के अंदर, मॉडर्न इंडस्ट्री के अंदर, तो वहां पे काफी ज्यादा यूज इनका किया जाता है। अब सवाल आता है कि यहाँ पे लोग क्या काम करते हैं, मतलब बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है इस पर्टिकुलर एरिया में वो किस टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटी देखने को मिल जाती है। क्योंकि जब हमें ये पता है कि क्लाइमेट कैसा है, वी नो कि रेनफॉल कैसी है, वी नो वेरी वेल कि हमारे पास इस एरिया के अंदर सॉइल टाइप कैसा है, तो डेफिनेटली वी मस्ट डिसाइड कि यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर लोग स्पेसिफिकली क्या काम करते हैं। देखो अगर मैं चाइना टाइप की स्पेसिफिकली बात करता हूं तो देखिए चाइना टाइप जो क्लाइमेट होगा आपका, वहां पे कुछ अलग ही टाइप की एक्टिविटीज देखने को मिलती हैं। वो होगा आपका rice cultivation. Rice cultivation China type climate के अंदर आपको क्या मिलेगा, बेसिकली राइस कल्टीवेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। People are engage in rice cultivation. और राइस कल्टीवेशन के अंदर आपको एक और चीज भी नजर आएगी, क्योंकि देखो यहाँ पे डिस्कशन क्या हुआ, high pressure conditions and low pressure conditions, low on the land, high pressure on the water body. यहां से हाई प्रेशर से लो प्रेशर जब विंड जाएंगी तो हैवी रेनफॉल इस केस में आपको देखने को मिल जाता है। तो वार्म टेम्परेचर, हैवी रेनफॉल है। अब हैवी रेनफॉल है तो ऑटोमेटिक सी बात है यहाँ पे आपका क्या होगा, यील्ड जो है आपकी राइस की वो काफी ज्यादा होती है। अब यील्ड राइस की ज्यादा होती है तो आप ये मत सोचना कि यहाँ से एक्सपोर्ट काफी ज्यादा होता होगा। उसका कारण है ये कि nearly 750 million population in this particular territory रहती है, खुद ही आपका सेल्फ कंजप्शन वो करती है। जितना प्रोडक्शन होगा नियरली ऑलमोस्टली ऑलमोस्ट सेल्फ कंजप्शन देखने को मिलता है, एक्सपोर्ट जो है बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो यस, लेबर जो है, एग्रीकल्चरल जो है वो लेबर इंटेंसिव पार्ट है यहाँ पे, और आपके एग्रीकल्चर के अंदर लेबर सप्लाई काफ़ी ज़्यादा है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि आपको पता है कि ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा है, वाटर लॉगिंग कंडीशंस होती हैं, इसलिए जो वेस्ट आपका होता है ऑर्गेनिक वेस्ट, इसको ये काफ़ी बार यूज करते हैं किस चीज़ के लिए, बेसिकली अपने क्रॉप्स के लिए न्यूट्रिएंट जो सप्लाई होती है वो सॉइल से होगी। तो मतलब सॉइल एनरिचमेंट की रिक्वायरमेंट ये कैसे पूरी करते हैं अपनी, बेसिकली ऑर्गेनिक वेस्ट से। So they use to dump the organic waste so that the nutrient requirement of the soil will be fulfilled and soil will be totally satisfied. मतलब soil will be giving outcomes कि it is totally satisfied, it is totally basically fertile land. तो that is a good, uh, area where we can talk about. दूसरा, यहाँ पे जो आपका सेरीकल्चर है वो भी काफ़ी पॉपुलर है। Maybe you want to ask कि सर सेरीकल्चर क्या होता है। देखो सेरीकल्चर का मतलब होता है आपका सिल्क की फॉर्मेशन, राइट नॉट? यस और नो, आपको जवाब देना है इस पे। मतलब ये हुआ कि सेरीकल्चर जो है यहाँ पे वो भी काफ़ी पॉपुलर है। अर्थवॉर्म्स वगैरह जो है आपका, या फिर बेसिकली, अ, सेरीकल्चर के लिए जो आपके ऑर्गेनिजम्स होंगे वो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। बट स्टिल उस लेवल पे मैं ये नहीं कहूँगा जितने कमर्शलाइज लेवल पे आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, बेसिकली राइस का कल्टीवेशन हो रहा है, वो लेवल यहाँ पे आपका सेरीकल्चर का नहीं है। अगर मैं बात करूँ गल्फ टाइप की, मतलब चाइना टाइप में इट्स ओके, लेकिन गल्फ टाइप की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे कौन सा बेसिकली एग्रीकल्चरल एक्टिविटी या इकोनॉमिक एक्टिविटी देखने को मिलती है। देखिए आप जो, आ, स्वीट कॉर्न खाते होंगे, ठीक है ना, कॉर्न जो हमारे यहाँ मिलते हैं वो स्वीट नहीं होते, हम इंपोर्ट करते हैं स्वीट कॉर्न्स को। तो आपके जो स्वीट कॉर्न है ये यहाँ पे ही प्रोड्यूस किए जाते हैं। अब आपको जान के हैरानी होगी ये बात की कि यहाँ पे जो स्वीट कॉर्न प्रोड्यूस किए जाते हैं वो किसके लिए किए जाते हैं, एनिमल्स के लिए। यहाँ पे जो फार्मर्स हैं वो कॉर्न को हार्वेस्ट करने की बजाय दे वुड लव कि उनके जो एनिमल्स हैं वो उसको कंज्यूम करें। अब कंज्यूम करेंगे तो ऑब्वियसली उनकी जो हेल्थ है वो काफ़ी अच्छी होती है। एनिमल रियरिंग एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है इस, के इसमें। अब अगर एनिमल रियरिंग एक इंपॉर्टेंट, uh, बेसिकली पार्ट है यहाँ पे लाइफ का, तो ऑब्वियसली एनिमल्स को यहाँ पे एक्सपोर्ट किया जाता है और जो मीट इंडस्ट्री है वो काफ़ी पॉपुलर है इस एरिया में। तो that is meat industry is very very popular in this particular area. दूसरी चीज, कॉटन का कल्टीवेशन भी यहाँ पे किया जाता है। कॉटन कल्टीवेशन का यहाँ पे ये देखने को मिलता है एक्चुअली कि जो ये एरिया है आपका लगभग आउट ऑफ 365 डेज ऑलमोस्ट 200 डेज यहाँ पे क्या होते हैं, फ्रोस्ट फ्री होते हैं। मतलब वहाँ पे उस टाइम पे स्नोफॉल बिल्कुल भी नहीं हो रहा होता। और frost free sunshine days with the moisture, abundant moisture is the best suitable basically climate for cultivation of cotton. तो कॉटन का कल्टीवेशन काफी ज्यादा होता है। इवन मैं आपको बताना चाहूंगा कि यूएसए की जब यूएसए जब आपका बेसिकली एक, आ, लेबर सिस्टम जो है, जिसको कि हम ये बोलेंगे कि वो अपना जो, आ, अफ्रीका से लोगों को क्या करते थे, बेसिकली परचेज करते थे, ठीक है ना, स्लेव बना के रखते थे, वो जो ट्रेंड था उस टाइम से ही यहाँ पे क्या होता है आपका कॉटन कल्टीवेशन होता है। कॉटन के लिए नेग्रोज को क्या लाया जाता था, बेसिकली एज ए स्लेव लेके आते थे और उनसे काम करवाया जाता था। तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है। तो that is basically little injustice was going on, but still they were doing. और इसके अलावा जो हमारी इंपॉर्टेंट क्रॉप है वो है टोबैको। टोबैको का कल्टीवेशन और टोबैको का एक्सपोर्ट भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है in the area of gulf type of climate.
Now the question is कि अगर यहाँ पे चाइना टाइप और गल्फ टाइप में ऐसी सिचुएशन है तो what about the economic development या crop cultivation in the eastern margin of southern hemisphere? वहाँ पे क्या हम ग्रोथ करते हैं, क्या यहाँ पे कुछ कल्टीवेशन हो भी पाता है, या फिर वहाँ पे बेसिकली सदर्न हेमिस्फीयर मतलब नटल टाइप की प्रोविंस अगर मैं बात करूँ, वैसे इसका नाम आपने सुना होगा, अगर मैं पूछना चाहूँ आपसे तो आपने शायद टॉलस्टॉय फार्म का नाम भी सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो एक बार इसको गूगल करेंगे एंड देन देखेंगे कि ये टॉलस्टॉय फार्म किस लिए पॉपुलर हो सकता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन टॉलस्टॉय फार्म के बारे में भी आ जाए या नटल प्रोविंस के बारे में भी आ जाए तो डेफिनेटली आप उसको देखेंगे। हाँ, तो सदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे थे। अब देखो सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है। जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर था ना, वहां पे अगर हम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो हमें पता लगेगा वहां काफी ज्यादा लैंड मास है, लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर लैंड मास कम है, मैरीटाइम जो बॉर्डर है वो ज्यादा है। अब जब मैरीटाइम बॉर्डर ज्यादा है तो आई कैन डेफिनेटली से कि इस, अ, सिचुएशन की वजह से यहाँ पे जो क्लाइमेट है वो बहुत ही मॉडरेट रहता है। मॉडरेट रहने के साथ साथ में रेनफॉल जो है वो भी ठीक ठाक रहता है, मतलब मॉइस्चर अच्छा रहता है, इसलिए केन शुगर जो है यहाँ पे काफी पॉपुलर है। ठीक है, केन शुगर के अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेज की ग्रोथ भी की जाती है, और क्योंकि थ्रू आउट द ईयर लगभग सेम टाइप का क्लाइमेट होता है, टेम्परेचर रेंज जो है यहाँ पे बहुत ही नैरो है। एनुअल टेम्परेचर रेंज की अगर मैं बात करूं, एनुअल टेम्परेचर रेंज की अगर मैं बात करूं तो it is very very narrow. अब एनुअल टेम्परेचर रेंज अगर नैरो है तो डेफिनेटली आई कैन से कि इस एरिया के अंदर क्या होगा, basically all through the year लगभग एक ही टाइप की क्रॉप ग्रो की जाती है। बट आपको पता है कि एक ही टाइप की क्रॉप को बार-बार किसी लैंड पे ग्रो करना मतलब लैंड विल बिकम इनफर्टाइल, क्योंकि न्यूट्रिएंट नहीं होंगे, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाता है आपका बेसिकली क्रॉप रोटेशन देखने को मिलता है। Once we had grown a crop, अगली बार क्या होगा, कोई और क्रॉप ग्रो करेंगे एंड सो ऑन सो ऑन। इसलिए आपका क्रॉप रोटेशन एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी की तरह यहाँ पे नजर आ जाता है। That is important thing which we will we must know. ठीक है, तो ये आपका बेसिकली चैप्टर है जो मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है जो मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा। देखिए अभी Prelims exam क्योंकि आपका बहुत नियर बाई होगा तो ऑब्वियसली उस टाइम पे आपको एक Prelims का रिवीजन बहुत रिक्वायर्ड है। मतलब Prelims exam मैं ये बोलूंगा कि it is a primary stage, but still मैं मिलता हूँ काफी सारे बच्चों से, सर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत कुछ किया था सर, बहुत अच्छा पढ़ा भी था, लेकिन Prelims के अंदर मेरा जो है वो इतने मार्क्स से इतने मार्क्स से रह जाता है। रहना मतलब रहना ही होता है। तो इसलिए अपनी Prelims को सक्सेस को इंश्योर बनाने के लिए you can take admission into the StudyIQ batch, जो कि आपका 19th December से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ये आपका बेसिकली जो एस आई पी बैच होगा वो 19th December से स्टार्ट होगा। अब सवाल आता है अफोर्डेबिलिटी का, तो it is always there with the StudyIQ. You can take admission after using the code Kapil live, you will be getting admission only at affordable price of 6000 only. तो आप अपने 2023 के Prelims को अगर इंश्योर करना चाहते हो तो you can take admission here.
Live Foundation Batch जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है टेंथ ऑफ दिसंबर से, इसके एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। तो still if you are thinking कि आपकी पूरी comprehensive प्रिपरेशन आपको करनी है तो आप कपिल लाइव का कोड यूज करके LIVE FOUNDATION BATCH के अंदर भी एडमिशन ले सकते हैं। जिन लोगों को अपनी NCERTs को प्रिपेयर करना है, they can take admission into the NCERT course. There you can use the code Kapil Live, और जो कि बैच आज से स्टार्ट हुआ है बेसिकली, ठीक है, आज से मतलब हुआ क्या है, अभी भी आपकी क्लास जो है वो सात बजे होगी, टुडे is fifth of December, तो मतलब आपका जो बैच है that is going to start from fifth of December. That is really amazing कि आपकी अभी भी कुछ मिनट ही बाकी है, मैं यही बोलूंगा आपकी क्लास को स्टार्ट होने में। Still you can take admission and take the live classes of NCERT, क्योंकि यही बेसिक पिलर होती है। मुझसे जुड़ने के लिए आप Kapil Bhardwaj official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टा पे कपिल डॉट भारद्वाज ट्वेंटी ट्वेंटी टू पे फॉलो कर सकते हैं, डायरेक्टली आप मुझसे बात कर पाएंगे। ओके गाइस, नेक्स्ट चैप्टर के डिस्कशन के लिए कल फोर थर्टी पे दोबारा मिलते हैं। Note down the time and be.